नमस्ते, मैं वैशाली। मेरे पिछले वीडियो में मैंने अलग अलग health प्रोडक्ट और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट की जानकारी दी। ये आयुर्वेदिक सप्लीमेंट है, हमको क्यों लेना है आपको थोड़ा बहुत समझ में आया ही होगा। वैसा ही मैं अगला health सप्लीमेंट आपको समझाने वाली हूँ। ये हमारे शरीर को बेहद उपयोगी है। तो हमारे धन्वंतरी कंपनी का अलग सा प्रोडक्ट है, उसके नाम में ही उसकी ताकत छुपी हुई है। उसी का नाम लोहरिच दिया गया है। लोहरिच हमारे शरीर को कितना महत्वपूर्ण है। लोह, आयरन, हीमोग्लोबिन होने से हमारे बॉडी में ताकत आती है। हम तो हम देखते हैं लोहरिच में क्या है, क्या काम करती है, उससे हमारे बॉडी को किस तरह के बेनिफिट मिलेंगे। लोहरिच ये एक नेचुरल प्रिकली पियर पल्प है जो कृत्रिम रंग गंध विरहित है। ये फल निरोगी, बूढ़े, बीमार व्यक्ति और कोई भी ये खा सकता है। प्रिकली पियर को निवडुंग भी कहा जाता है। इसके सात प्रकार होते हैं। उसमें से वेली निवडुंग नोपल नाम के खाने योग्य निवडुंग फल का पल्प निकालकर लोहरिच बनाया गया है। ये पूरा नेचुरल आयुर्वेदिक है। उसे कैक्टस नागफनी बोलते हैं। ये सब्जी का रूप है और कांटेदार रहता है। इस वज, इसे वज्रकंटका के नाम से भी जाना जाता है। यह एक कैक्टस है जो सूखी बंजर जगह पठार पर उगता है। उसे बहुत पानी कम लगता है। ये पौधा सबसे पहले मेक्सिको में उगाया था और अब यह भारत में भी बहुत आसानी से उपलब्ध है। ये स्वाद में और प्रकृति में बहुत उष्ण है। उसमें क्या क्या कंटेंट है हम देखते हैं। राइबोफ्लेविन नाम के कंटेंट है, विटामिन बी है, vitamin A, vitamin C, vitamin K, iron, fibre, तांबा, कैल्शियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम और मैग्नीज शामिल है। उससे वजन घटता है, त्वचा के लिए लाभदायक है। इसके गुण से ही कैंसर का इलाज होता है। हड्डियाँ मजबूत होना, सूजन कम करना, अल्सर में भी उपयोगी है। कोलेस्ट्रॉल कम होता है। ये भूख बढ़ाने वाला हार्मोन है। फाइटोकेमिकल और एंटीऑक्सीडेंट गुण है। त्वचा को जवान रखता है। जब अलग अलग कैंसर की बात आती है तब कैंसर के कोशिकाओं में स्वस्थ कोशिकाओं के डीएनए को म्यूटेट करने से पहले उन्हें नष्ट करती है। हड्डियों को रिपेयर करना, गठिया हो, जोड़ों के दर्द हो, मसल हो, डायबिटीज़ में मदद करता है। मूत्र विकार में लाभदायक है, उससे आराम मिलता है। हमारा हीमोग्लोबिन प्लेटलेट बढ़ता है, वाइट सेल बढ़ता है। जिसको खून की कमी हो गई हो उसे लोहरिच ज़रूर लेना है, क्योंकि ये लोहरिच लिक्विड फॉर्म में बनाया है। लोहरिच एक बॉटल पीने से एक से तीन पॉइंट हमारा खून बढ़ता है, उससे हीमोग्लोबिन लोह बढ़ता है, इम्यूनिटी पावर बढ़ती है।
कोई भी पुरानी बीमारी हो उसे असरदार है। वो एनर्जी ड्रिंक है। दूध पिलाने वाली माता, छोटे बच्चे, बूढ़े और वीकनेस कमज़ोर लोगों के लिए नेचुरल डिटॉक्सीफायर है। ये हमारे बोन और दांत को मजबूत करता है। इसमें शुगर नहीं है। World best option in liquid form for calcium and iron है। ये हेल्दी ब्लड सेल रीजनरेट करता है। इसे कोई भी किसी को एनीमिया का प्रॉब्लम हुआ होगा उसे लोहरिच ज़रूर लेना ज़रूरी है। आपको में समझ में आया ही होगा कि लोहरिच आपके शरीर को कितना उपयोगी है। अब मैं आपको कैसा लेना है उसका डोज समझाती हूँ। अभी हम देखते हैं, 50 मिली लोहरिच 150 मिली पानी में एक बार सुबह खाली पेट लेना है। ये सबके लिए सुरक्षित है और नेचुरल है। तो ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। Thank you.